गुड मॉर्निंग स्टुदेंट्स, मैं उकेश कुमार संख्वार, लेक्चरर अर्गिटेक्चर एंड इंटियर डिजाइन दिपार्टमेंट, S.R. गॉवर्मेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज सागर कॉर्स आर्गिटेक्चर एंड इंटियर डिजाइन, सेमेस्टर थर्ड, C.G.P.A. स्कीम, C.G.P.A. 2015, सब्जेक्ट हिस्टी अफ आर्गिटेक्चर, कॉर्स कोट 303, मॉडिल इनिट वन, और आज का टॉपिक है सांची स्टूपा, बुधिस्ट आर्गिटेक्चर स्टूडेंट्स, आज हम देखेंगे कि बुधिस्ट आर्गिटेक्चर होता क्या है, उसके फीचर क्या क्या है, करेक्टर क्या क्या है, उसमें हम सांची स्टूपा पढ़ेंगे सांची स्टूपा के बारे में समझ पाएंगे बुधिस्ट आर्गिटेक्चर, यह आप देख सकते हैं, यह में इंट्रेंस गेट है, स्टूपा का, सांची स्टूपा का बुधिस्ट आर्गिटेक्चर has its root deeply implanted in the Indian soil, the birthplace of the Buddha's teaching तो बुधिस्ट आर्गिटेक्चर की सुर्वाद जो है, इंडिया से ही हुआ है, बुध्धा के birthplace के जगा से ही उसके teaching से बुधिस्ट आर्गिटेक्चर का सुर्वाद हुआ है Buddhist architecture begin with the development of various symbols representing aspects of Buddha's life, 563 BC to 483 BC Indian emperor Asoka not only established Buddhism as the state region of his large Magadh empire but also opted for the architecture monuments to spread Buddhism in different places तो जो असोक इंडियन एंप्रेयर था, राजा था उसने बुधिस्ट को सिर्फ अपने ही स्टेट तक के सिमित नहीं रखा, अपने ही स्टेट मगत तक के ही सिमित नहीं रखा, बलकि उसको पूरे भारत वर्ष में बुधिस्ट के नुरूमेंट्च उसके टीचिंगж को जो कि होते हैं चार टैप से, बुद्धिस्ट अर्गिटेक्चर बुद्धिस्ट पिरियर्ड में चार टैप के स्ट्रक्चर्स बनाएं जाते थे, उसमें से हैं सबसे पहला स्ट्रक्चर इस्टूपा, एक माउंड स्ट्रक्चर होता है, डॉम्स हेमिस्पेरिकल, दूसरा होत सब्सक्राइब करते हैं विहारा यह प्रिस्ट के रहने की इस्थान होती है इस है बिन मेर एस स्पेक्टेटर्स ऑफ डिफरेंट एरा स्कॉइट ली स्पिक्स अबार्ट दा फेसस ऑफ दा बुद्धिस स्टेज तो बुद्धिस्ट के जो लाइट के बारे में अलग-अलग स स्टेज को यह डिस्क्राइब करते हैं हम देखते हैं सबसे पहले इस्तूपा होता क्या है इस्तूपा ही जा माउंड लाइक स्ट्रक्चर कंटेनिंग बुद्धिस्ट रिलिक्स टिपिकली दरीमेंस अब बुद्धा यूजट बाइब बुद्धिस्ट ऐसा प्लेस अफ व और उसमें रिलिक्स का यूज़ हुआ है अलग-अलग टाइब से वो प्लेस अफ वर्सीफ होता था बुद्धिस्ट आर्केटिक्चर में जैसे हिंदूओं में टेंबल्स होते हैं दिस इस्तूपास अर्दक सर्कुलर टुमिली बल्ट अफ अर्थ कवर्ड विथ इस्टोन और ब्रिक तो यह सर्कल उसका प्लान हमको मिल जाएगा और वो उस टैप से स्टूपा का निर्माट करते थे साची स्टूपा यहाँ पर आप देख सकते हैं साची मध्य परदेश लोकेशन में साची स्टूपा बना हुआ है वो एक पूरा कॉंपलेक्स है अलग-अलग बुद्धिस्ट के वहाँ पर स्टूपा बने हुए है इस लोकेशन प्लान से आप देख सकते हैं कि स्टूपा 2, स्टूपा 3 और यहाँ पर एक हमारा ग्रेट स्टूपा बना हुआ है बीच में यह और यह प्लेन से थोड़े हाइटेड बना हुआ है थोड़े हिल में तो यह प्लेन से 100 मिटर उपर है यहाँ पर साची स्टूपा बना हुआ है यह लोकेशन प्लान है साची स्टूपा का दे ग्रेट स्टूपा एक साची इस दे ओल्लेस स्टोन इस्टूप्चर इन इंडिया और उसको असोका ने थर्ड सेंचूरी बिसी में बनाया था यह जो स्टूप्चर है स्टोन से बना हुआ है पूरा बट इसका जो डोम वाला पार्ट है उसमें ब्रिक का इस्तेमाल किया गया है यूस किया गया है इट वास क्राउंट बाइदा च्छत्र पैरसल लाइक स्टूप्चर सिंबोलाइजिंग हाई रैंक विछ वास इंटेंटेड टू अनरेंड शेल्टर दरेलिक्स इट है फोर प्रॉफरसली कार्वेंट औरनलमेंटल गेटवेश एंड बाजुस्टेक्रिट इंञें इंसर्क्लिंग दा वोलुस्टेक्चर architecture features की बात करें तो dome is a solid brickwork जो dome वाला part है वो एक solid brickwork है जिसका diameter 32.32 meter है और उसकी height 12.8 meter है यह dome का size है diameter में 32.32 और height है 12.8 meter the dome has a slight crushed profile top end was surmounted by harmika with a central triple umbrella तो dome का center का जो height height part है top center में वहां पे एक harmika बना हुआ है और एक छत्र बना है the facing of the dome consists of dry machinery composed of hammer dress stone laid in even courses जो face है dome का वो उसका machinery के साथ stone used किया गया है और उसमें even courses के थूरू stone को लगाये गए the terrace 4.87 meter high from ground was added thus creating a separate and upper ambulatory passage 1.8 meter तो dome में ऐसा एक passage बना हुआ है परिक्रमा path बना हुआ है जिसकी चोडाई 1.8 मीटर है जिसका ground से height 4.87 मीटर है इसमें double staircase बढ़ा हुआ है एक इस साइट से और एक इस साइट से यहां से भी entry कर सकते हैं यहां से भी कर सकते हैं और उसमें stone के बालू street लगाये गए हैं यहां से अब देख सकते हैं सांची स्तुपक का plan और यह है elevation तो यह stairs है एक साइट से यह दूसरे साइट से यह southern साइट है यह तोरन है जो main entrance gateway है उनको सांची या बुद्धिस्टार के ट्चे में तोरन कहते हैं यह यह चार तोरनास हैं यहां पे उपर परिक्रमा path में बालू street stone के लगाये गए हैं यह दोम वाला पार्ट हो गया बीच में center में हार्मिका है और उसके उपर छत्र लगा हुए यह pathway है परिक्मा pathway 1.8 मिटर कुट्स का यहां से अब देख सकते हैं कि isometric view है यह सांची स्तुपका का there are four gateways known as तोरना at the cardinal points to the compass and are slightly staggered from the railing enclosing स्टुपक चारो साइट से center से चार इंट्रेंस gateway बने में जिसको हम तोरना कहते हैं और परिक्रमा path fenced by in railing 3.35 meter high all around the स्टुपक चारो साइट से railing बने गी है outside the railing there once stood the famous asoka pillar the fragments of which are noticed now the right of southern तोरन यहां पर एक single pillar बना है जिसको हम asoka pillar कहते हैं जिसके उपर एक monolithic structure है यह pillar उसमें उपर में lion pillar lion का जो कि हमारा government of india का emblem है वो बना हुआ था वहां से लिया गया है हमारा government of india का emblem इस view से आप देख सकते हैं कि यह जो है railing जो चारो साइट से इस तुपक को cover किया हुआ है तो इसमें railing वाले जो cross bar होते हैं horizontal वाले पार्ट को उसको सूची कहते हैं और vertical वाले को वेदिका कहते हैं और बिज बिच में जो मोटे स्थम है उसको थंबा कहते हैं तो आप यहां से तोरन भी देख सकते हैं main gateway यह हमारा बर्मा उपर ओले railing को कहते हैं यह हमारा umbrella style 76 लगा है और यह हार्मी का पार्ट है इस तरीके से आप देख सकते हैं यह हमारा exonometric view है स्थूपा का इस टाइब से यह स्थूपा बने हुए हैं साची में तोरन तोरन क्या है वह हम देख लेते हैं तोरनाज the entrance to the ambulatory where is accepted as the traditional type of ceremonial port and excel the array of architecture embolizement यहां पे काफी carving किया गया है यह material sandy stone है जिसमें carving करके यह single अलग से main entry पे entrance gateway बना है जिसको हम तोरन कहते हैं तोरना consists of two square upright columns with capitals of lion or elephant heads denoting strength यहां पे entrance पे दो column बने हुआ है जिसक पे दो heads के lion बने में जो के strength इसको provide करता है इस panels are supported by Atlantian figures a group of wars lions and elephants तो इस तोरन में basically elephant wars और lion के figures बने हुए हैं the total height of this erection is somewhat 10.36 with a width of 3 meter तो इसका जो total height height 10.36 meter का है और which is की 3 meter है तो आप देख सकते हैं इसको कि stone में काफी molding और carving करके काफी अच्छा design करके इस तोरन को बनाये गये हैं रेलिंग और वेडिका क्या होता है दा वेडिका और रेलिंग ना सिस्ट अपराइट अक्टोगनल प्लांट 45 cm in diameter spaced at 60 to 90 cm from each other connected by three lens shaped यह है हमारा वेडिका रेलिंग यह stone के पूरे-पूरे बने हुए the top horizontal bar is provided with hoping to drain out rainwater तोड़ा सा slant ऐसा बना हुआ है This is the top part यहां पर्कारुक जिससे पानी रुके ना और वो नीच्छे की और पहए जाए horizontal part है उसको सुची कहते हैं ये वाला जो horizontal part है उसको सुची कहते हैं यह तीन दीख रहे हैं ऐसे और यह वेडिका पर उसको वेडिका कहते हैं और यहां पर ऐसा बीज बीच में थम्ब दिये गए है सांची स्थूपा टाइप का ही एक स्थूपा अमरवती में बना है अमरवती में वहाँ भी बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर का स्टैल देखने को मिलता है हमारे सिलिबस में स्थूपा एट सांची है वो मैंने आपको डिटेल बता दिया है अगर एक और एक्जम्पल आपको देखना है तो यहाँ पे आप स्थूपा टामरवती को भी देख सकते है यह उसके हर्मिका का डिजाइन है यह डॉम का पार्ट है यह लोवर डॉम का महाँ पे ऐसा सेंडी स्टोन को कारो करके बनाए गया है यह गेटवे है हमको इस आर्किटेक्चर में ऐसे पीलर सार जगा डिजाइन मिलेंगे अलग-अलग जगाओं पे लॉयन स्टेच्व भी देखने को मिलेंगे ऐसा सर्कुलर वाले रेलिंग्स भी मिलेंगे जिसमें ऐसे चक्र की तरह डिजाइन के वे पार्टस हैं तो आज की लेक्चर का सबरी है कि हमने आज बुद्धिस आर्किटेक्चर के बाए दिम पढ़ा ग्रेट सांची स्टूपा क्या है कैसा डिजाइन है वो देखा हमने तोरना क्या होता है स्टूपा का structure कैसा होता है railings क्या है हार्मिका क्या है इन सब के बारे में हमने आज पढ़ लिया है पूछ आसेंवेंट के लिए sample questions है हमारे पास जैसे कि objective type questions है railings of सांची स्टूपा called gateway of सांची स्टूपा called 4-4 options है what is the diameter of सांची स्टूपा which material was used for सांची स्टूपा डों तो डों के लिए का उनसा materials क्या गया था what was called a platform upon थी चैतिया विहारा यह हम आगे के next lecture में पढ़ेंगे कुछ short answer type के questions है explain with needy sketch सांची स्टूपा इस type से आप अभिहास कर सकते हैं यह meet same और final semester exam में इस type से question पूछे जाती है sketch करने के लिए बोला जाता है सांची स्टूपा का plan section elevation बनाने के लिए reference के लिए learning resources के लिए हमारे परज़ कुछ text और reference books है जो कि मैंने आपको बता दी है the great ages of world architecture G.K.H.R.S. कर का history of architecture Hindu period 37 grower history of architecture Hindu period Percy Brown का तो यह आप refer कर सकते हैं next lecture में हम पढ़ेंगे बुद्धी स्टार के लिक्चर का इस्तंभास और चैत्या एट कारली चैत्या क्या होता है और इस्तंभास क्या है कैसा design होते हैं उसके क्या क्या features है thank you